हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं अपने Traders Bar Stock Market YouTube channel में। जो लोग फर्स्ट बार विजिट किए हैं, सब्सक्राइब, बेल आइकन ऑल जरूर सेलेक्ट कर लें और साथ में मेरा देसी Traders Bar है तो इसे भी आप सब्सक्राइब कर लें, जिससे क्या है कि कोई भी वीडियो आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो जाए। दोस्तों दो चैनल है, इसके अलावा और कोई नहीं है। आज जो मैंने आप लोगों के लिए मेहनत किया तो प्लीज़ आप लोग उस वीडियो को ज़रूर देखिए और समझिए कि कितना बड़ा जो ब्रोकरेज है हम लोग का वाट लगाता है। ठीक है, ये वीडियो हो सके एक नहीं दो बार देखिए, समझे ना, आपको बहुत अच्छा लगेगा इसको मतलब समझ के और मज़ा आएगा। कितना का मतलब आप कभी देखें अपना ट्रांजैक्शन बुक देख लीजिएगा साल का, साल का तो कम से कम हम लगता है कि कुछ भी नहीं करिएगा फिर भी तो बहुत ज़्यादा हो जाता है, कभी देखिएगा। और जितना भी लोग जो भी क्वेश्चन रेज कर रहे हैं, भाई मैं हर को नहीं कर सकता, सिंपल सी बता रहा हूँ। अब नए नए इतने खुल गए हैं, तीन चार पाँच, कि हम नहीं कर पाएंगे हम। आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप अपने ब्रोकरेज से पूछिए भाई एस टी टी क्या काट रहा है। अगर तुम S T T point zero zero one काट रहे हो तो बहुत अच्छा है, अदरवाइज़ जयराम जी की थैंक यू, क्लियर। बस बाकी जो चार्जेस चूर्जेज है सब वही है, सब वही तकरीबन रहता है, तो उसमें कहीं नहीं है उलटफेर। इस यही उलटफेर है जो छुपा के रखता है सिक्योरिटी के नाम पे ना, हमारी ऐसी तैसी करता है। ठीक है, तो इसीलिए मैंने इसके लिए काफ़ी मतलब उसमें लगा, मुझे खुद आज इसमें लगा कि यार सही बात है, अच्छा है कि हम Zerodha में ही करते हैं, इसमें तो कभी काल समय करते हैं और Upstox में, लेकिन वही मैं सोचता हूँ कि जो भाई लोग करते होंगे तो गलत नहीं बोलते हैं। ठीक है, चलिए ये तो एक व्यू था जो मैं आपको बता दिया। आज हम सबसे अच्छा विषय लेके आया हूँ, क्या लाया हूँ पता है, यहीं लिखता हूँ कि SIP, ठीक है, कैसे करें, साफ बता रहे हैं कैसे करें SIP, क्लियर। अब इसका मतलब क्या है सर, एक बार एक तो आप बोलते हैं कि करंट मार्केट प्राइस पे बाई कर लीजिए। मान लीजिए निफ्टी का दो सौ पाँच सात गया था ना जी, तो मान लीजिए आप दो सौ चार पे खरीदें और ऊपर ना तीन परसेंट ऊपर नहीं गया तो आपने प्रॉफिट बुक नहीं किया, फिर वहाँ से नीचे आ गया तो आपकी क्या गलती है, आप ही बताइए, कोई गलती नहीं है। फिर वो तीन परसेंट नीचे चला गया और वन नाइन्टी सिक्स के आसपास, चाहे वन नाइन्टी सेवन, मतलब छः रुपये घटा दीजिए तो मोटा मोटी वन नाइन्टी सेवन के आता है, लेकिन खुला ही गैप डाउन में, तो आपने वन नाइन्टी सिक्स पे तीन परसेंट डाउन पे बाई कर लिया। ठीक है, ये सिनेरियो आता है। अब क्या होता है कि यहाँ से तीन परसेंट नीचे जाता ही नहीं है और फिर ये प्लस में आने लगता है। ठीक है, तो ऐसे मतलब सिनेरियो में आप क्या करिएगा, तब यहाँ पर ही जो SIP का भूमिका है ये बढ़ जाता है। तो आप बोलिएगा सर कैसे बढ़ जाता है, तो देखिए मैं आपको दिखाता भी हूँ और आपको समझाता भी हूँ कि SIP की भूमिका कैसे बढ़ जाती है। ठीक है, ये कहानी तो समझ गए ना, जनरली यही होता है कि गिरता नहीं लगता नहीं, तो इसमें SIP करके हम कैसे पैसा बनाते हैं वही मैं आपको दिखाऊंगा। यही काम मैंने मून हंड्रेड में भी किया था और अभी भी प्रॉफिट में हूँ, अच्छा प्रॉफिट में हूँ। तो अभी निफ्टी बीस में मेरा काम शुरू हो गया। आइए शुरू करें, चलिए शुरू तो आइए है और कौन सी शुरू करेंगे। तो कैसा रहा आज आप लोगों का दिन, जब तक मैं अपना निकालता हूँ तो बहुत बढ़िया रहा होगा। कई लोगों ने दबा के प्रॉफिट भी बुक किया है, बहुत अच्छी बात है। मार्केट में पैसा बनना चाहिए, ठीक है। कोई स्टॉक स्टॉक में मत जाइए, पता नहीं कब कौन स्टॉक जहाँ बोल दे। लॉन्ग टर्म का चक्कर में रहिएगा तो स्वाहा कर दीजिएगा, और वो भी लॉन्ग टर्म स्टॉक में जाकर रहिएगा तब तो ओहो बहुत डेंजर, बहुत डेंजर। वही ना, अदानी के बारे में कोई जानता था, हिंद मोटर के बारे में कोई जानता था, रिलायंस पावर के बारे में जानता था, रिलायंस आरकॉम सॉरी पावर कोई जानता था। ये सब मार्केट में हर दस साल में ऐसे बड़े बड़े इन्वेस्टर मतलब के साथ हादसा होता है। छोटे मोटे तो कई निकल जाते हैं भाई, डी एच एल एफ हो गया और भी कई हैं, आप एक बार सर्च करिएगा। इसीलिए स्टॉक स्टॉक में मत जाइएगा, ठीक है। बहुत प्यार से आप लोगों को बता देते हैं, बाकी आपकी मर्जी है, आप स्वतंत्र हैं भाई, स्वतंत्र भारत देश के नागरिक हैं, आप कहीं भी जा सकते हैं, ठीक है। चलिए ये देखिए हाई दो सौ पाँच, मेरे साथ क्या हुआ, छोड़िए दुनिया को छोड़िए, हम अपना बताएंगे। ये मैंने निफ्टी बीस को ले लिया, हाई कितना गया दो सौ पाँच, ठीक है। लो आया यहाँ से कितना, देखिए हाई, हाई तो मेरा यहाँ पर ही था, चाहे यहीं टॉप पे पकड़िए तो देखिए पाँच परसेंट, एग्जैक्ट छः परसेंट तो, तो लगता नहीं है, ठीक है। तो यहाँ क्लियर है। अब मेरा पैसा कैसे लगा और मैंने SIP कैसे शुरू किया वो मैं आप लोगों को बाकायदा दिखाता हूँ। क्या ना कि थ्योरी समझाते हैं ना तो बहुत लोग बोलते हैं कि सर नहीं समझ में आया, तो हम बोले चलो भाई हम पहले करिए लेते हैं। और मैं कभी भी आप लोगों को ऐसा नहीं बोलता हूँ कि हो मतलब ऐसा करेंगे तो ऐसा होगा, नहीं भाई, वो चीज़ मैं करता हूँ तो बताता हूँ और उस पर मेरा कॉन्फिडेंस है क्योंकि मैं उससे पैसा बनाता हूँ। अब आप मेरे को सलाह देते हैं कि सर ऐसा करने से क्या ठीक नहीं रहेगा, ये सलाह आप मुझे दे रहे हैं, आप भी ट्राई करिए, क्या, क्या हो जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा। आप जो मुझे बता रहे हैं, मैं तो सब घाट का पानी पिया हूँ, लेकिन वही है ना, जब तक आप नहीं पीजिएगा आपको स्वाद नहीं आएगा ना। आप देखिए उससे बनाइए पैसा, अगर उससे बनता है तो ठीक है, बताइए, हम उसको भी एक्सेप्ट कर लेंगे। इस मार्केट में मेन उद्देश्य है दो पैसा बनना सेफ्टी के साथ, बस, और इससे ज़्यादा नहीं है। और ना इस मार्केट में आप ज़्यादा लालच करिए, फंस जाइएगा। क्लियर है? तो आइए आप लोगों को मैं क्रॉप तो कर रखा हूँ, देखिएगा दाएं बाएं ज़्यादा कुछ दिख गया तो इग्नोर कर दीजिएगा। तो आपको मैं दिखाता हूँ, ये देखिए मेरा ऊपर का, अच्छा मून क्यू फिफ्टी देख रहे हैं भाई, सेल कर दिए <laughs> दबा के प्रॉफिट आज सब बुक किए, हम आठ प्रॉफिट आज बुक करना है। तो ये मेरा इसमें मैं सब में तकरीबन करता हूँ, तो आपके सामने ये खुल के रख दिए क्या दो सौ तीन पॉइंट सेवन सेवन। मैं बोलता हूँ ना कि टॉप पे फंसूंगा साहब, टॉप पे, और वहाँ से लपेट के नीचे ले आऊँगा, ठीक है, यही मेरा कॉन्फिडेंस है। तो टॉप पे जब बात होती है तो पैसा जो है ना वो भी कम होता है। देखिए सिंपल पचास क्वांटिटी, हालांकि ये प्लस में था, दो सौ हो गया था ऊपर, तीन परसेंट दिया नहीं मैंने, काटा नहीं, फिर वहाँ से नीचे आ गया, मैं वेलकम कर लिया, आ जाओ भाई। हम तो टॉप भी देखते हैं और बॉटम भी देखते हैं। आप लोगों को कल का ही वीडियो में मैं बोल दिया ना कि बॉटम बन गया, बोला था ना, आज देखिए पॉजिटिव हो गया, कितना बढ़िया।
कभी कल लगता है कि यार कुछ जल्दी तो नहीं बोल देते हैं, <laughs> तो थोड़ा देख लीजिएगा, हो सकता है शायद टीवी एंकर वाला और हम लोग का लगता है कि एक ही साथ का है कि वो भी वही चीज़ रिपीट कर देते हैं। अच्छी बात है। तो आप देखिए कि मेरा फर्स्ट लॉट 203 पे, भाई मैं बहुत आराम से वीडियो बना रहा, खाना वाना खाया हूँ ना, इसलिए बोलने का मन नहीं कर रहा है, लेकिन आप लोगों को जो मैं बताना चाह रहा हूँ, सोच रहा हूँ उसको संक्षिप्त में बता दूँ। तो 203.77 पे मैंने खरीदा, क्लियर। तो इसके बाद सर ये देखिए, ये अभी 4.2 है, मान लीजिए 6% गया होगा या 5% गया होगा, तब मैंने क्या खरीदा, तब मैंने एक लॉट लगाया, क्लियर। देखिए, ओ सिल्वर मत देखिएगा, ऊपर वाला देखिएगा, सिल्वर बेच दिए। <laughs> तो देखिए तीन परसेंट उस, उसमें दिखा रहा ना, साढ़े चार पौने पाँच परसेंट, तो यहाँ भी देखिए आधा परसेंट माइनस है। और फिर देखिए उसका लॉट क्या था और मेरा ये लॉट क्या है, कुछ क्लियर हुआ? ये एक्चुअली बीस पे था, मैंने इसको एस I P किया क्योंकि तीन परसेंट नहीं ना हो रहा जी, वो तो साढ़े चार परसेंट है, तो नीचे गया था, तो इस पर मैंने एक लॉट लगाया था एस I P, तो बीस हज़ार का खरीदा था और वही पाँच हज़ार के आसपास एक लॉट ठोक दिया, नीचे गया तो, तो मेरा बाइंग रेंज नीचे आ गया, क्लियर है। तो दो सौ तीन सतहत्तर पे था, उसके बाद मैंने फिर तीन परसेंट पे खरीदा, वन नाइन्टी सेवन पे चाहे वन नाइन्टी एट पे, यही आसपास खरीदा। फिर वहाँ से नीचे गया तो एक एस I P मैंने इस पर कर दिया और इसको आप देख सक रहे हैं मेरा ये तकरीबन अभी वन नाइन्टी फाइव हो गया, थोड़ा सा और बढ़ेगा मेरा मूलधन निकल जाएगा और फिर मैं आगे प्रॉफिट के लिए तैयार हो जाऊँगा। अमाउंट भी ठीक ठाक, मेरा डिसिप्लिन अब थोड़ा सा बढ़ रहा है, जो मैं बीस हज़ार करता था मैं चौबीस बाईस पहुँच रहा हूँ, चौबीस पहुँच रहा हूँ, ऐसे करके अपना मैं दायरा बढ़ाते जा रहा हूँ, ठीक है। पहले दस हज़ार था, फिर पंद्रह, फिर बीस, अब धीरे धीरे दायरा उसको मैं इंक्रीज़ करता हुआ चला जाऊँगा। तो यहाँ मैंने वन नाइन्टी एट पे सेकेंड लॉट बाई किया, उसके बाद फिर थोड़ा नीचे चला गया तो मैंने एक एस I P कर दिया, क्योंकि तीन परसेंट उससे ज़्यादा टूटा नहीं, ठीक है। एक एस I P कर दिया तो मेरा वन नाइन्टी सिक्स पे आ गया। अब मैं ये सोच रहा हूँ कि टूटे तो तीन परसेंट तभी तो पैसा लगाया, और टूटा ही नहीं वहाँ तक तीन परसेंट, वापस घूम के आ गया, तो भाई वेलकम है, हम थोड़ी मना कर रहे हैं। तो वही चीज़ मैं बता रहा हूँ। तो अब सर क्या हुआ, अब टाइम वेस्ट हो रहा है, काय का टाइम वेस्ट, तो मेरा पैसा दो सौ तीन सतहत्तर पे है और वन नाइन्टी सिक्स, इसमें एक बार वन टाइम एस I P किए हैं, क्योंकि यहाँ से नीचे छः परसेंट जा नहीं रहा था, तो मैं बोला एक एस I P कर देते हैं, तो एस I P करके ये भाव है और मार्केट यहाँ से छः तीन परसेंट नीचे नहीं दिखाया, क्लियर। अब यहाँ टाइम बर्बाद कर रहा है, मूड ख़राब हो रहा है। फिर मैंने देखा कि मार्केट ने कहीं ना कहीं बॉटम बना के ऊपर की तरफ चलने लगा, तो अब मैं क्या किया पता है, अब मैं इसको नहीं छेड़ा, इसको कुछ नहीं छेड़ा, अब मैं इसको छेड़ा, क्योंकि इसमें मेरा पैसा बहुत छोटा लगा हुआ है, दस हज़ार के आसपास लगा है। यहाँ मैं कुछ नहीं किया, सिर्फ पाँच हज़ार का आज एस I P डाल दिया। क्यों डाला? क्योंकि अभी ये भी लॉस में है, आपके सामने देख रहे हैं ना, आधा परसेंट लॉस में है ना, लेकिन और लेकिन इसका अमाउंट ठीक ठाक लग गया इसमें, जो अपना टारगेट था। और जो ऊपर वाला था उसमें मैंने पाँच हज़ार डाला, किस भाव से डाला तो आगे दिखाते हैं वन नाइन्टी फाइव के भाव से। तो अब सोच लीजिए कि वो भी एवरेज होके नीचे आएगा कि नहीं आएगा। ये देखिए सामने, ओहो ये तो और नीचे चला गया था वन नाइन्टी थ्री। अब मेरे को लगा कि नहीं भाई, अब दो सौ सात का खरीदे थे, दस हज़ार लगा के, ठीक है, अब आ गया है one ninety three point five eight. भाई पाँच हज़ार तो बनता ही है, पाँच सात हज़ार रुपया डाल दिए, ठीक है। तो अब क्या है कि ये नीचे आ जाएगा और जो मेरा सेकेंड लॉट बाई किए हुए हैं 196 का है, जिस पे एक बार SIP कर रखे हैं, अब ये पॉजिटिव आएगा। क्लियर हो रहा बात? तो जब ये 203 तक आएगा, या मैं इस पर भी देखता हूँ छः परसेंट का, तब मैं प्रॉफिट बुक करूँगा, तो मेरे को साढ़े चार परसेंट पाँच परसेंट निफ्टी बीस में निकलता हुआ दिखेगा। क्लियर हो रही बात? तो ये मेरा निचला लॉट है, तो अभी निफ्टी पलटता है, अगर रेंज बाउंड फंसता है तो हम मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा। कब नहीं कर पाऊँगा? जब ये रेंज बाउंड 196 टू 200 के आसपास फंसा रहा तो मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा। इस समय मैं सिर्फ वेट करूँगा और इंतज़ार करूँगा नीचे गिरने का या ऊपर जाने का। ऊपर गया तो प्रॉफिट बुक करूँगा और नीचे गया तो पुनः वही कार्रवाई करना शुरू हो जाऊँगा। तो इससे आप लोगों को ये सीख मिलता है कि निफ्टी बीस, गोल्ड बीस, चाहे कोई भी ETF है, आप परसेंटेज में उसका टॉप को भी कवर कर लोगे और परसेंटेज में उसका बॉटम को भी कवर कर लोगे। क्लियर हो रहा बात? तो इसी के बीच में खेला करना है, तो आप हमेशा टॉप पे खरीदना, लेकिन यहाँ खरीदने का जो पावर है ना उसको कम कर देना। ठीक है, बात समझ गए? तो इस यही चीज़ मैं बोल रहा, मान लीजिए मेरा नॉर्मल बीस हज़ार का लॉट लगाता हूँ अपना लॉट क्या है आपका, जिसका जितना ताकत भाई, जिसके पास करोड़ है तो अपना उस हिसाब से लगाएगा, जिसके पास नहीं है मेरे जैसा है गरीब तो भैया बीस हज़ार पच्चीस हज़ार यही लगाते हैं, पचास हज़ार। ठीक है, तो यही चीज़ मैं बोल रहा हूँ कि टॉप तक भी ना आप अपना पैसा लगाना है, भले अमाउंट कम कर दो, छोटा सा अमाउंट लगा दो ना दस हज़ार का टॉप पे, क्या दिक्कत है, नीचे आएगा एवरेज कर लीजिए, अभी जिस तरह मैंने किया एवरेज सेकेंड लॉट लगाने के बाद। तो ये चीज़ आप लोगों को मैंने समझाने के लिए अपना सारा डाटा मैंने निकाला और आज देखिए मैंने उस पर SIP किया और फर्स्ट क्लास उस पर। अब आप बोलेगा सर इस पर ज़्यादा करना था, भाई मैं नहीं करता था, मेरे को पाँच ही हज़ार करना था, क्यों भाई डिसिप्लिन है, क्या पता मार्केट यहाँ से टूट जाएगा, समझ रहे हैं। उसी तरह देखिए आप लोगों को कल बोले थे मैं लूँगा, आप लोगों के सामने देखिए भाई ज़्यादा बड़ा क्वान्टिटी नहीं है, एक, हंड्रेड है, ठीक है, ग्यारह साढ़े ग्यारह हज़ार का मैंने फर्स्ट बाई कर लिया, ठीक है। तो वही चीज़ है, तो यही चीज़ मैं आप लोगों को दिखाने के लिए ये वीडियो बनाया हूँ कि टॉप तक आपको खरीदते जाना है, टॉप तक आपको खरीदते जाना है और बॉटम तक आपको छोड़ना नहीं है। तो इसी को हम swing बोलेंगे और इसी को हम समझेंगे। SIP कैसे करना है वो भी मैं आपको बता दिया। फर्स्ट लॉट लग गया टॉप पे, मान लीजिए फर्स्ट लॉट यहाँ लग गया दस हज़ार का, जिसका जितना क्षमता भैया अपना कर लीजिएगा लॉट का साइज है ना। लॉट मतलब क्या हो गया, एक, एक शेयर रहेगा तो एक शेयर, और पचास गो शेयर रहेगा तो बोल दे एक आदमी क्या हाँ भाई एक लॉट ले लो, मतलब अपना जो एक पचास पचास का बना देता है, तो उसी तरह हम दस पैसा का बना देते हैं मोटा मोटी। तो दस हज़ार आप टॉप पे फंसे और आपका क्षमता कितना का है, बीस हज़ार का, तो आपने बीस हज़ार लगा दिया। अब क्या है, गिरने के बजाय यहीं पर ही नाच रहा है जो आज चल रहा है, तो मैंने क्या किया, इस पर SIP कर दिया।
क्लियर? वो भी पाँच हज़ार का SIP कर दिया, क्योंकि मेरा तो टारगेट बीस हज़ार तक का होता है, तो ऑटोमेटिक है कि यहाँ से भाव मेरा नीचे की तरफ आ गया। क्लियर हो रहा है ना बात? तो इस चीज़ को समझिएगा। सेम एज इट इज़, जब बॉटम बन जाता है या बॉटम बन रहा है तो आपका जो भी निचला रेट है वहाँ से इस जगह नहीं करना है, आपको प्रॉफिट इस जगह करना है, जो कि मैंने मून हंड्रेड में किया। एटी नाइन समथिंग का बाई था, हंड्रेड के ऊपर क्रॉस करके, और मैं हो सके तो SIP का मैं उनका भी वीडियो आपके सामने दिखा दूंगा। तो ये कॉन्फिडेंस के साथ आपको जो सबसे निचला लॉट लग गया उस पर दस परसेंट लेना ही लेना है। नहीं अगर देता है तो ठीक है, पाँच परसेंट पे स्टॉप लॉस लगा दीजिए, बात खत्म है, और क्या कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ जो ये swing के रिगार्डिंग मैं इतना देर से जो आप लोगों को बता रहा हूँ, आप लोग इससे सहमत होंगे, कुछ समझ रहे हैं। तो मेरा मेन उद्देश्य था कि आपको फर्स्ट लॉट में SIP कहाँ कब करना है, और जब ऊपर में डर लगता है तो कितना लॉट लगाना, अपने तरफ से एकदम हल्का लगाइए जिसको आप बाद में खींच के नीचे ला सकते हैं। क्लियर हो रहा है? उसको वहाँ से ना बाइंग प्राइस से खींच के नीचे ला सकते हैं, ऐसा करना है। बाकी पैसा चाहे आपके पास दो, दो हज़ार हो, तीन हज़ार हो, लिक्विड बीच में हमेशा पैसा भरा होना चाहिए, तभी आपका मार्केट में मन लगेगा, अदरवाइज मन नहीं लगेगा। जो चैनल से जुड़े हैं उन्हें पता है लिक्विड बीज क्या है, जो नए आए हैं विजिट करिए भाई, प्लेलिस्ट में सारा वीडियो है, सब कुछ है, जितना यथासंभव मैंने बना दिया है। आप भी कुछ आर करिए जिससे क्या है कि आपको आगे बढ़ने में मदद मिलेगा। ठीक है, तो यही, यहीं पर यह बात समाप्त करते हैं। तो मेरे हिसाब से मैंने आप लोगों को SIP, और ऐसा नहीं है यही लास्ट है, फिर बनाऊंगा कि टॉप तक SIP, टॉप पे SIP कैसे करना है, फिर बनाऊंगा। ठीक है, चिंता मत करिए, बहुत इसमें भी झोल झाल है, मतलब बहुत और भी ट्रिक है, लेकिन अभी इस आराम से चलने दीजिए, पैसा बनने दीजिए, फिर आपको और भी अच्छा अच्छा ट्रिक हम शेयर करेंगे। तो चलिए इतना ही कहकर अपनी वाणी विराम देता हूँ। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद लिखता हूँ, जय हिंद, ठीक है, जय भारत। चलिए गुड नाइट, शुभ रात्रि।